Well friends, हमने data searcher subject में, engineering में हमने infix notation पढ़ी है, prefix notation पढ़ी है, प्रीफिक्स notation पढ़ी है, लेकिन आई येस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं, कि हमें postfix और prefix notation की जरुवत क्यों पढ़ी? आई येस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं, कि postfix notation सबसे आदर important क्यों हैं, तो आईए जानते हैं, अब जो हम यहाँ पे topic देख रहे हैं, वो है हमारा कि infix notation क्या होता है, postfix notation क्या होता है, prefix notation क्या होता है, तो आईए देखते हैं, let's say हमारी जो infix notation होती है, हमारी कुछ इस तरह से होती है, हमने यहाँ पे लिखा a plus b, इसको आप जानते हो, जो normal हम mathematical notation लिखते हैं, इसको हमें infix notation बोलते हैं, जहाँ पे हमारा जो operator है, वो हमारा बीच में आगा, operants जो है, उसके left and right side पहेंगे, ठीक है, postfix notation में क्या होता ह है, कि operator बाद में आएगा, post है न, post का मतलब होता है कि बाद में आना, henceforth, यहाँ पे, यह notation कैसे होगी, यह a and b and plus, जो operator है, वो आपका बाद में आया, and prefix notation, pre का मतलब होता है, पहले, इसलिए, जो आपका operator है, वो पहले आएगा, that means plus and a, b, तो इस तरह से हमारी चीज़े चले ठीक है, let's say, for example, यहाँ पे मैं एक expression लेता हूँ, okay, तो यह expression है, मैं यहाँ पे लेता हूँ, a plus b star c, तो in fix form में तो हमारी यह हो गई, और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, let's say, हम assume करते हैं, जो star की जो priority operator की, वो ज़्यादा है, plus की तुल्ला में, henceforth, मैं यहाँ पे यह कह पोस्ट fix में देखोगे, तो पोस्ट fix में सबसे पहले यह चीज होनी चाहिए, है ना, तो यह expression हमारी given थी, a plus b star c, तो सबसे पहले इसमें यह चीज होगी, henceforth हमें क्या मिलेगा, a plus, आप इस तरह से लेक्श करो, b c star, ठीक है, और इसके बाद, यह एक operand यह हो गया, और एक operand इस तरह से हो गया, तो final जब आप निकालोगे, आपको यहाँ पे मिलेगा, क्या, a, b c, star, plus, यह हमें इसका मेरा post fix notation, इसी प्रकार, अगर यह वाली हमारी जो notation, यह जो expression थी, इसका मैं prefix निकालता हूँ, तो सबसे पहले again, जो यह है, पहले इसका होगा, because इसकी priority higher है, तो इसका मैं prefix निकालूँगा, तो सबसे पहले operator आएगा, जो बीच वाला था, that means plus, इसके बाद a, then इसके बाद आपका star, b, c, यह मुझे मिला prefix, यह मिला post fix, और यहाँ पे, let's say, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, a, plus, b, star, c, यह मेरा क्या था, infix, जो सबसे important बात, मैं जो आ यहाँ भी a पहले आया, बाद में a के बाद b आया, और b के बाद c आया, तो कहना मैं यहाँ बाद b और c, यहीं पे पहले a आया, उसके बाद b और c, तो कहना मैं यहाँ यह चाहा रहा हूं, कि इन तीनो नोटेशिंस में, जो Operant का order है, वो change नहीं होता, Operant order does not change, है नह? केवल केवल और केवल आपका operator का order change होता है operator order changes this is the most important thing ठीक है तो यह चीज मैं यहाँ पर आपको समझाना चाहरा था अब हमारे जो question था जो main topic जो यहाँ पर था वो यह था कि हमें post fix notation की जरुवत क्यों पड़ती है अब आप देखे क्योंकि आप देखे सबसे पहले हमने जितने भी तीने expressions में आपने देखा होगा सबसे पहले हमने यह वाला portion को execute करा है because priority star operator की जादा थी ठीक है अगर मैं यहाँ पर infix notation को देखता हूँ यह वाली हमारी notation थी तो जब scanning करेंगे from left to right ठीक है left to right scan करेंगे तो सबसे पहले मैंने a पढ़ा a के बाद plus पढ़ा और उसके बी पढ़ा तो b पढ़ा क्या मैं a plus b operation perform कर सकता हूँ नहीं कर सकता right because इसके बाद एक higher priority operator आ रहा है henceforth मुझे यह पूरी expression पहले पढ़नी पढ़ेगी ताकि मैं determine कर पाऊं कि higher priority operator कौन है तब ही उसके बाद फिर मैं यहाँ पर operations perform करूँगा ठीक है तो इसलिए in fix notation में यह drawback है कि आपको पूरी scan करनी पढ़ेगी right for example यहाँ पर देखे 2 plus 3 star 4 है in fix notation में तो सबसे पहले हमने 2 पढ़ा उसके बाद plus पढ़ा फिर 3 पढ़ा क्या मैं इस operation को perform कर दूँ नहीं मैं इसको perform नहीं कर सकता because इसके बाद एक higher priority operator आ रहा है hence many scans are required in in fix notation but just in case अगर आप post fix notation में देखे यहाँ पे post fix notation में यह चीज़ कैसे होती है हमारे पास हमारे पास यहाँ पे होता यह हमारी post fix notation बनी तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा 2 पढ़ा फिर 3 पढ़ा फिर 4 पढ़ा और जैसे हमें star मिलता है जैसे हमें star मिलेगा यह जो last के जो दो elements जो हमने पढ़े थे इन दोनों का multiplication कर सकते हैं ठीक है that means 3 into 4 हमें मिलेगा 12 that means हमें यह पे इसको पुश कर देंगे 12 और उसके बाद जब next time हम plus पढ़ेंगे that means यह जो दो elements हैं इनको फिर से pop करेंगे मुझे के मिलेगा 2 plus 12 which is 14 that means मैं यह पे यह कहना चाहरा हूँ कि operator की जो priority वाली दिक्कत है वो post fix में नहीं आती है आप left to right scanning करिए जैसे ही आपने यहाँ पे पहला operator encounter किया आप last की दो values को लिजे उनके साथ उस operator को operation perform करिए ठीक है आपको आगे की scans करने की ज़रूत नहीं है only one scan only one scan is required for post fix notation यही सबसे बड़ा advantage है और इसी लिए हम post fix notation को use करते हैं आप prefix में भी देखोगे अगर आप सबसे पहले left to right अगर हम scanning करते हैं तो पहले plus पढ़ा फिर a पढ़ा उसके star आ रहा है तो इसमें भी आपको many scans required है एक से ज़्यादा scans आपको करने पढ़ेंगे बट केवल post fix notation है यह कैसी notation है जहाँ पहले अगर आप left to right scanning कर रहे हैं तो आपको केवल एक scan की ज़र्वत पढ़ेगी और पूरी आपकी expression evaluate हो जाएगी तो यही सबसे important बात थी यही चीज़ में आपको समझाना चाहरा था तो आईए चीज़ों को summarize करते हैं ओके तो for example यहाँ पर हमने चीज़ों को summarize किया है in fix notation में processor will scan full string from left to right in order to determine higher priority यह सबसे important बात है उसे पूरी scanning करनी पड़ेगी ताकि वो जान पाए कि कोई higher priority operator तो नहीं आ रहा ठीक है hence many scans are required to evaluate the final answer post fix notation में no need to scan full string first आप directly operation को perform कर सकते हैं जैसे ही आपको operator को आप encounter करते हैं जैसे यहाँ पर पहली बार star मिला तो last की दो values को pop करिए इनका result आप फिर वो अपस push करिए तो only one scan is required over here whereas prefix में इसमें भी अगर आप left to right scanning कर रहे हैं this also requires full scan काफी scan चाहिए है यहाँ पर तो final conclusion हमारा यहाँ पर कुछ इस तरह से निकला कि user types in infix form but जो compiler है वो आपका क्या करता है post fix notation में उसको convert कर देता है before handling code to the processor ठीक है तो यही सबसे बड़ा advantage है हमारा post fix notation का यहाँ